सब्सक्राइब कीजिए my help care YouTube channel को और दबाइए इस घंटे को ताकि आपको मिले लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की जानकारी सबसे पहले, और ये बिल्कुल फ्री है।
आज मैं बताने जा रहा हूँ आपको Play store के सात प्रॉपर्टी के बारे में जो कि आप यूज़ नहीं करते हैं, वो वो काफ़ी काम का होता है, लेकिन फिर भी आप यूज़ नहीं करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राज और आप देख रहे हैं यूट्यूब का चैनल my help care. तो चलिए जानते हैं आगे की जानकारी को। पहला नंबर का जो प्रॉपर्टी है वो है Play store को अपडेट करना। आप हर एप्लीकेशन को अपडेट करते होंगे लेकिन कभी Play store को अपडेट नहीं किए होंगे। Play store भी तो एक एप्लीकेशन है, तो इसे अपडेट करने के लिए आप Play store के सेटिंग में चले जाइए और सेटिंग में जाने के बाद वहाँ पे आपको सबसे नीचे में जाना है। यहाँ आपको लिखा रहेगा Play store वर्जन, इस पर क्लिक करना है। अगर ये अपडेट पहले से है तो मैसेज आएगा Google Play Store is up to date, और नहीं रहेगा तो अपडेट होने लगेगा। और दूसरा जो फीचर है Play store का वो है शॉर्टकट बंद करना। आप अक्सर देखे होंगे कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करते होंगे तो आपका होम स्क्रीन पर बहुत सारा शॉर्टकट क्रिएट हो जाता होगा, जो कि अच्छा नहीं लगता है, काफ़ी बुरा कर देता है आपके स्क्रीन को। तो इससे बचने के लिए आप इसे बंद कर सकते हैं Play store में जाकर। यहाँ चले जाइए थ्री लाइन जो है वहाँ पे, और वहाँ जाने के बाद फिर से चले जाइए इसके सेटिंग में यहाँ, और सेटिंग में जाने के बाद ये add icon to home screen है, इससे ये पहले से टिक रहता है बाय डिफ़ॉल्ट, तो आप इसे यहाँ से अनटिक कर दीजिए और उसके बाद इसे छोड़ दीजिए। अब आप कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल कीजिएगा तो उसका होम स्क्रीन पे कोई भी आइकन बन के नहीं आएगा।
Play store का तीसरा जो फीचर है उसके द्वारा आप अपने लैपटॉप या पीसी के द्वारा आप अपने फ़ोन में किसी भी ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं बिना अपने मोबाइल को टच किए हुए। इसके लिए आप पीसी या लैपटॉप में गूगल का पेज खोल लीजिए और वहाँ पे सर्च कीजिए play store. Play store search कर लीजिए। सर्च करने के बाद इसका जो शुरू वाला गूगल प्ले आ रहा है उस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद इसका पेज खुल गया है, गूगल प्ले का पूरा पेज खुल गया है। यहाँ पे सबसे पहले आपको साइन इन होना पड़ेगा। साइन इन होने के लिए राइट साइड में साइन इन का बटन दिया हुआ है, वहाँ पे क्लिक कर दीजिए। अब इसके बाद यहाँ पे वही अकाउंट से आपको साइन इन होना पड़ेगा जिस अकाउंट से आपने अपने मोबाइल में साइन इन हो रखा है। तो मैंने मस्ती मज़ा यहाँ E M T R dot Raj जो लिखा हुआ है इसके द्वारा अपने मोबाइल में साइन इन हूँ, तो इस पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे पासवर्ड मांग रहा है तो पासवर्ड डाल देता हूँ अपना ईमेल का और यहाँ से नेक्स्ट कर देता हूँ। अब ये गूगल प्ले का पूरा पेज खुल गया है, इसमें बहुत सारे एप्लीकेशन है, सब कुछ है, लेकिन जिसे आपको इंस्टॉल करना है उसे आप ऊपर सर्च बार में सर्च कर लीजिए। चलिए मैं एक एग्जांपल देता हूँ, मैं मैसेंजर को इंस्टॉल करना चाहता हूँ तो मैसेंजर लिखकर यहाँ सर्च कर लेता हूँ।
ये मैसेंजर सर्च होके आ गया। अब इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा इसके बाद ये मैसेंजर यहाँ पे खुल के आएगा और बोलेगा कि यहाँ पे आप इंस्टॉल कीजिए। आपको इंस्टॉल पे क्लिक करना है। मैं इंस्टॉल पे क्लिक किया। इसके बाद देखिए जो मेरा मोबाइल में जो मेरा मोबाइल है रिलायंस जियो मोटोरोला का मेरा फ़ोन है, तो वो यहाँ पे आ गया है। यही फ़ोन मैं यूज़ करता हूँ, तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब जैसे मैं यहाँ क्लिक करूँगा तो आप ऑटोमेटिकली इसमें इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। तो मैं यहाँ इंस्टॉल पे क्लिक कर दिया, फिर से ओके बोल रहा है। बस देखिए मेरे फ़ोन में ये इंस्टॉल होना शुरू हो गया है। मैसेंजर इंस्टॉल हो रहा है, चालीस मिनट लेफ्ट लिख रहा है। तो ये था बहुत ही अमेजिंग फ्यूचर play store का।
और चौथा नंबर का जो प्रॉपर्टी है उसमें आप कस्टमर केयर से बात कर सकते हैं, गूगल प्ले के कस्टमर केयर से। कभी-कभी ऐसा प्रॉब्लम होता है कि play store से एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं हो रहा है या कोई भी मुद्दा हो, कोई भी इशू हो, तो आपको प्रॉब्लम हो रहा हो और सॉल्व नहीं हो रहा हो, तो आप कस्टमर केयर से बात कर सकते हैं। इसके लिए आपको सिंपली जाना है, यहाँ थ्री लाइन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे चले जाना है और यहाँ पे हेल्प एंड फीडबैक पहले इसी में आता था लेकिन अब नहीं आता। अब आपको अबाउट गूगल प्ले में जाना है। यहाँ क्लिक करने के बाद ये आपका ब्राउज़र में ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद इस पेज के नीचे में यहाँ देखिए एक फैक्स का नंबर दिया हुआ है और उसके बगल ईमेल, चैट और रिक्वेस्ट है कॉल फ्रॉम अस। तो यहाँ कंटेक्ट आवर सपोर्ट टीम पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे थ्री लाइन वाला एक जो साइन है उस पर क्लिक करना है और यहाँ गेट हेल्प पर जाना है। गेट हेल्प पे जाने के बाद सिलेक्ट एन इशू, किस तरह का आपका इशू है, किस तरह का प्रॉब्लम आपको हो रही है उसे आपको यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। बुक्स में प्रॉब्लम है, म्यूजिक में या फिर एंड्रॉयड एंड ऐप्स में। तो मैं एंड्रॉयड ऐप्स एंड गेम में क्लिक करता हूँ। उसके बाद फिर से आपको बोल रहा, बोला गया कि एंड्रॉयड ऐप्स एंड गेम में किस तरह का प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम बाइंग और डाउनलोडिंग कुछ भी हो, तो मैं यहाँ पे ऊपर वाला में क्लिक कर देता हूँ और यहाँ से रिक्वेस्ट है कॉल बैक पर क्लिक करना है, मैं कर देता हूँ। अब बस यहाँ पे आपको नाम अपना डालना है, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल दीजिए, जो भी आपका मोबाइल नंबर हो वो डाल दीजिए। और डालने के बाद जैसे ही नीचे में आप कॉल मी पे क्लिक कीजिएगा, एक मिनट के अंदर में ही आपको कॉल आ जाएगा कैलिफोर्निया से और आप उनसे बात कर सकते हैं। लेकिन वो सिर्फ इंग्लिश में बात करते हैं, वो उन्हें hindi नहीं आती है, तो अगर आप इंग्लिश जानते हैं तो ही कॉल लगाएं, नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। अब पाँचवा नंबर का जो प्रॉपर्टी है वो है बीटा वर्जन। बीटा वर्जन क्या होता है, किसी भी एप्लीकेशन का बीटा वर्जन में अगर आप एंट्री कर लेते हैं, उसका साइन इन ले लेते हैं, तो उससे क्या होता है कि जैसे ही आप कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं या फिर उसका यूज़ करते हैं और उसका अपडेट वर्जन अगर अवेलेबल हो जाता है play store पे, तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप ही को मिलेगा और आप उसको यूज़ कर पाएंगे। तो चलिए मैं बताता हूँ इसका एक एग्जांपल दे के। मान लीजिए कि एम एक्स प्लेयर का बीटा वर्जन लेना चाहते हैं, तो आप इसे सर्च कर लीजिए। सर्च करने के बाद सबसे नीचे में चले जाइए, नीचे में आपको जाना है, और ये रहा बिकम ए बेटा टेस्टर, यहाँ जो लिखा हुआ है यहाँ पे आपको I am इन कर देना है। इसमें I am इन होके यहाँ पे ज्वाइन पे क्लिक करना है। बस हो गया काम आपका, beta sign up in progress. अब जब भी इसका अपडेट आएगा, जैसे ही एम एक्स प्लेयर का कोई भी नया अपडेट, तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और आप सबसे पहले उसको यूज़ कर पाएंगे और अपने दोस्तों को बता पाएंगे कि उनका आपका एम एक्स प्लेयर कुछ नए तरीके का है। और छठा नंबर का जो प्रॉपर्टी है play store का, वो भी काफ़ी खासियत है उसमें। उसमें क्या है कि अगर आपने अपने play store में कोई ईमेल आईडी से साइन अप करके रखा है और बहुत सारा एप्लीकेशन यूज़ किया है और आपको पता नहीं कि क्या-क्या आपने यूज़ किया है, तो उसे आप देख सकते हैं। आपको जाना है यहाँ पे थ्री डॉट पे और माई ऐप्स एंड गेम में फिर चले जाना है और जाने के बाद यहाँ पे लाइब्रेरी में आप पर आपको क्लिक करना है। लाइब्रेरी में क्लिक करने के बाद देखिए ये बहुत सारे एप्लीकेशन यहाँ दिखाई दे रहे हैं। ये सारे एप्लीकेशन वो है जिस जिसे आपने इस फ़ोन में इंस्टॉल करके रखा है, बेसिकली उस ईमेल आईडी से जिसके द्वारा आपने इस फ़ोन में साइन अप करके रखा है या इस ईमेल आईडी को किसी और फ़ोन में साइन अप करके रखा है, तो वो वाला भी इसमें दिखाई दे रहा है, टोटल का टोटल एप्लीकेशन। और सातवां नंबर का जो फीचर है play store का, उसे आपको जानने के लिए क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और वहाँ पे आपको सर्च करना है इंडी कॉर्नर। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसके बारे में आप नहीं जानते होंगे। इंडी कॉर्नर आखिर होता क्या है, मैं सर्च करके दिखाता हूँ कि आखिर ये क्या है। इंडी कॉर्नर आपको सर्च करना है और जो शुरू वाला जो आ रहा है गूगल प्ले से रिलेटेड, उस पर आपको क्लिक करके ओपन करना है। ये बिल्कुल play store की तरह ही खुलेगा और इसमें जितने भी एप्लीकेशन आपको मिल रहे हैं बिल्कुल नए एप्लीकेशन है, नए नए अपडेट आ रहे हैं, मतलब जो भी हाल फिलहाल में रिलीज हुए हैं वही वाले सब हैं। Play store पे अभी नहीं लॉन्च हुए हैं। अब यहाँ पे वेरीफाई हो जाएंगे तब play store पे चले जाएंगे। तो ये थे सात अमेजिंग फ्यूचर ऑफ play store का, जिसे आप यूज़ नहीं करते हैं और ना कभी इसके बारे में सोचे होंगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपके पास कोई सुझाव या शिकायत हो तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। अभी तक my help care को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वीडियो के नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब लिखे हुए वर्ड पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं रोज़ाना अपने चैनल पर नई नई टेक वीडियो लेकर आता रहता हूँ। अभी के लिए इतना ही। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।